Brought to you by 5paisa.com. Investing made easy and rewarding. Download the app now.
रुपया डॉलर के टर्म्स में वीक होता चला जा रहा है और अब तक के सबसे निचले स्तर पे पहुंचा है। जी हां, एक डॉलर की कीमत सतहत्तर रुपये पचास पैसे के पार निकल गई और इससे चिंता हो गई। आज स्टॉक मार्केट पे भी इसका असर डेफिनेटली देखने को मिला। गिरता रुपया एक लिमिट तक ठीक है कि गिर जाए क्योंकि आरबीआई उसको इंटरवीन करके संभाल लेता है, लेकिन एक लिमिट के अगर बाहर रुपए की वीकनेस हो जाए तो वो अर्थव्यवस्था के लिए ठीक नहीं समझा जाता। ऊपर से जो अमेरिका में ब्याज दरें बढ़नी शुरू हो गई हैं तो हम देख रहे हैं कि डॉलर इंडिया इंडियन करेंसी के मुकाबले नहीं, ग्लोबल करेंसीज के मुकाबले मजबूत होना शुरू हो गया और इससे अब तनाव और अब बढ़ता चला जा रहा है। गिरता रुपया कुछ सेक्टर्स के लिए है पॉजिटिव, कुछ सेक्टर्स के लिए है नेगेटिव। पहले पॉजिटिव सेक्टर्स आप देख लीजिए तो एक्सपोर्टर्स ये आते हैं सूची में जिनके लिए गिरते रुपए का इंपैक्ट पॉजिटिव पड़ता है। जी हाँ, डॉलर टर्म्स में रेवेन्यू आते हैं जिन कंपनियों के, यानी कि ज़्यादा कमाई जो फॉरेन से करती हैं कंपनियां, उनके लिए रुपए की वीकनेस ठीक है। मिसाल के तौर पे आईटी और फार्मा, आप ज़्यादातर कंपनियां देखेंगे कि इनके जो ग्राहक हैं वो विदेशी हैं, इनका जो मेजर आय में कंट्रीब्यूशन होता है वो फॉरेन करेंसी से होता है। तो ऑब्वियसली अगर डॉलर यहाँ से और चढ़ जाता है तो आईटी के लिए पॉजिटिव और फार्मा के लिए पॉजिटिव। इसके अलावा टेक्सटाइल्स, कपड़ा बनाने वाली, बेचने वाली कंपनियां जो कि विदेशों में सप्लाई करती हैं, एक्सपोर्ट करती हैं, उनके लिए डॉलर का बढ़ना पॉजिटिव है। साथ ही साथ एक सेक्टर है टूरिज्म। देखिए जो घरेलू टूरिज्म है उसमें इजाफा होने लग जाता है, यानी कि पर्यटकों की जो संख्या है जो इंडिया में आते हैं उसमें इजाफा देखने को मिलेगा और इस लिहाज से टूरिज्म इंडस्ट्री के लिए ये पॉजिटिव है। जो भी ऑपरेटर्स डोमेस्टिक टूरिज्म में ऑपरेट करते हैं उनके लिए पॉजिटिव। लेकिन गिरते रुपए से जो है वो सेंटीमेंट बिगड़ता भी है। कुछ पर्टिकुलर सेक्टर्स के लिए गिरता रुपया ठीक है नहीं और उसमें मेजरली इंपोर्टर्स को पाएंगे आप। वो इसलिए क्योंकि हमारा जो मेजर इंपोर्ट बिल है वो ऑयल से ही होता है, तो पहले पायदान पे तो वो कंपनियां जो ऑयल इंपोर्ट करती हैं उनके लिए एक झटका। वैसे भी हम देश के कुल खपत का 80% जो तेल है वो इंपोर्ट ही करते हैं, तो तेल मार्केटिंग कंपनियां इनके लिए तो ठीक है नहीं और ऊपर से ये पास ऑन नहीं कर पाती हैं इतने ईजिली प्राइसेस को ग्राहकों के लिए, तो ऑब्वियसली तेल मार्केटिंग कंपनियों पे ये एक नेगेटिव सेटबैक है जो अगर रुपया यहाँ से और कमज़ोर होता है तो। ऊपर से एविएशन, इनका जो मेजरली ऑपरेटिंग खर्च होता है वो डॉलर डिनोमिनेटेड होता है, लगभग 70% ऑपरेटिंग खर्च डॉलर टर्म्स में है, तो एविएशन स्टॉक्स के लिए भी नेगेटिव। इसके अलावा अगर डॉलर यहाँ से बढ़ना और शुरू होता है तो वो कमोडिटीज़ को भी हिट करता है। आप देखेंगे कमोडिटी मार्केट में बेस मेटल्स में एकदम से प्रॉफिट बुकिंग होने लग जाएगी। अगर आप बेस मेटल्स और मेटल स्टॉक्स का कोरिलेशन देखेंगे, अगर वो पॉजिटिव आपको दिखाई दिया तो ऑब्वियसली मेटल स्टॉक्स पर भी नेगेटिव असर पड़ता हुआ नजर आएगा।
जिन भी कंपनियों ने अब फॉरेन करेंसी में लोन ले रखा है उनके लिए एक नेगेटिव सेटबैक, क्योंकि ऑब्वियसली वहां पर डॉलर टर्म्स में कर्ज महंगा हो जाएगा, तो डॉलर डिनोमिनेटेड अगर लोन्स हैं जिन भी कंपनियों को और वो हेज नहीं हैं तो उनके लिए भी दिक्कत अब बढ़ती हुई नजर आएगी। जो भी कंपनियां अपना रॉ मटेरियल फॉरेन से इंपोर्ट करती हैं, देखिए हम इस कैटेगरी में दो सेक्टर्स को बहुत क्लोजली ट्रैक करते हैं, एक है इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रिकल गुड्स कंपनियां और दूसरा है कैपिटल गुड्स, क्योंकि मेजरली अपने रॉ मटेरियल को इंपोर्ट करते हैं और उनकी इंपोर्ट लागत जो है वो एकदम से बढ़ती हुई नजर आती है। तो अगर रुपया और वीक हुआ तो इनके लिए एक झटका लगभग तय है कि होता हुआ नजर आएगा। और मेजरली बैंकिंग, बैंकिंग इसलिए क्योंकि अगर रुपए की चाल को संभालने के लिए, रुपए की गिरावट को संभालने के लिए आरबीआई ने इंटरवीन किया तो ऑब्वियसली सिस्टम से लिक्विडिटी सक होती हुई नजर आएगी, लिक्विडिटी कम होती हुई नजर आएगी, उसका खामियाजा बैंकिंग सेक्टर को उठाना पड़ेगा। तो इस लिहाज से ये बैंकिंग सेक्टर के लिए भी नेट नेट नेगेटिव ही होता है रुपए।